दोस्तों, Raj comic ने वैसे तो हमें बहुत ही अमेजिंग powers वाले सुपर हीरो दिए हैं। सुपर हीरो के साथ साथ Raj comic ने गजब के विलेंस भी दिए हैं। तो आज हम उन्हीं विलेंस में से एक villain के बारे में बात करने जा रहे हैं। ये villain Anthony के बहुत ही ज्यादा खतरनाक विलेंस में से एक है, जिसके पास है चांद की ग्रेविटी की पावर, जिसके बलबूते पर उसने Anthony को कई बार धूल चटाई है। और इस अमेजिंग पावर वाले villain का नाम है Bhanja. तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए स्टार्ट करते हैं origin of Bhanja. Bhanja को हमने सबसे पहले देखा था दो गज जमीन कॉमिक में, जहां हमें बताया गया कि Bhanja बचपन से ही चांद से बहुत ज्यादा प्यार करता था। Bhanja एक सामान्य सा बच्चा था जो अपनी माँ से चांद की पोएम्स और लोरियां सुना करता था। धीरे धीरे उस छोटे से बच्चे को चांद से बेपनाह लगाव हो गया और वह चांद को पाने उसके करीब जाने के लिए कोशिश करने लगा। Bhanja का लगाव कब दीवानगी में बदल गया खुद Bhanja को भी नहीं पता चला। वो चांद को अपने पास लाने की हर संभव कोशिश करने लगा, लेकिन उसकी सारी कोशिश नाकाम होने लगी। तब उसने चांद को अपने पास लाने के लिए बुक्स पढ़ना स्टार्ट कर दिया। उन सभी किताबों को पढ़ने के बाद Bhanja चांद को पाने के लिए योग साधना से कोशिश करने लगा। उसने इस योग साधना के दम पर चांद के गुरुत्वाकर्षण शक्ति हासिल कर ली। Bhanja अब योग शक्ति से चांद की शीतल किरणें खींच सकता था और उसका मनचाहा उपयोग भी कर सकता था। इस बीच Bhanja चांद को पाने के लिए घर से भाग जाता है और Bhanja के घर से भागने के सदमे में उसकी मां मर जाती है। Bhanja अकेला पड़ जाता है और इस तरह Bhanja मुड़ जाता है अपराध की दुनिया में। power source. Bhanja वैसे तो अपनी सारी पावर चांद से लेता है, यानी चांद की ग्रेविटी की पावर को Bhanja अपने हिसाब से इस्तेमाल कर सकता है। Bhanja की पावर की लिमिट ये है कि जब तक उसे चांद दिखेगा तब तक वो अपनी पावर को एक्टिवेट कर पाएगा, यानी चांद की रोशनी Bhanja तक आना बंद होती है तो वो पावरलेस हो जाता है। लेकिन एक कॉमिक पाकिस्तान मुर्दाबाद में Bhanja पाकिस्तान के झंडे पर बने चांद को देखकर भी अपनी पावर को एक्टिवेट कर लेता है। उससे हम यही कह सकते हैं कि Bhanja चांद की रोशनी में आने पर अपनी पावर को अपनी बॉडी में ऑब्जर्व कर लेता है और फुल कॉन्फिडेंस में उसको बिना चांद के भी इस्तेमाल कर सकता है। powers. Bhanja अपनी पावर से अपने चारों तरफ एक ग्रेविटी शील्ड बना सकता है, जिससे उसके ऊपर अटैक करने पर कोई भी चीज उसके आसपास से बिना उसको टच के निकल जाती है। Bhanja अपनी पावर से किसी भी चीज को कंट्रोल कर सकता है, चाहे वो किसी भी चीज से बनी हो। Bhanja ने अपनी पावर से एक बस को उठाकर Anthony पर अटैक किया था। यहाँ तक कि Bhanja ने एक एरोप्लेन को अपनी ग्रेविटी से कंट्रोल करके उसको भीड़ के ऊपर से गुजारा था, जबकि हवाई जहाज काफी ज्यादा ऊंचाई पर उड़ते हैं। Bhanja ने अपनी पावर से Shakti के सभी वार को टॉर्च किया है। Shakti के सभी वेपन Bhanja के पास तक फटक ना सके। Shakti की उष्मा शक्ति भी भांजा को छू तक ना पाई। भांजा ने शक्ति के उड़ने तक की पावर्स को छीन लिया था, यानी शक्ति की ग्रेविटी इतनी बढ़ा दी थी कि वो उड़ भी नहीं पा रही थी। वीकनेस। भांजा की सबसे बड़ी कमजोरी उसकी ताकत का सोर्स ही है, यानी भांजा की सबसे बड़ी कमजोरी चांद ही है। बिना चांद के भांजा के पास कोई पावर नहीं बचती है। भांजा की दूसरी सबसे बड़ी कमजोरी है मून स्टोन। भांजा की पावर मून स्टोन पहने हुए इंसान पर काम नहीं करती है। एंथोनी ने भी मून स्टोन पहनने के बाद ही भांजा को हराया था। Anthony versus Bhanja. भांजा अपने अपराध के कैरियर को स्टार्ट करने के लिए रूपनगर को चूज करता है। भांजा सबसे पहले सरकार से सभी कब्रिस्तान के रख रखाव का ठेका लेता है। इसके बाद वो सभी लोगों की बुकिंग के लिए निकल पड़ता है। बुकिंग वो भी कब्र की, क्योंकि इंसान को जिंदा रहते हुए तो बहुत सारी जमीन चाहिए, लेकिन मरने के बाद उसे चाहिए सिर्फ और सिर्फ दो गज जमीन। जिस इंसान के पास बुकिंग नहीं होगी, भांजा उसके शव को कब्रिस्तान में जगह देने से मना कर देता है। जो लोग बुकिंग करने के लिए मना करते हैं, भांजा उन्हें अपने आदमियों से मरवा देता है। और तो और जिन लोगों की कब्र पहले से मौजूद है, भांजा उनसे भी पैसे लेने के लिए निकल पड़ता है। अब कब्रिस्तान कब्रिस्तान नहीं रहा था, बल्कि भांजा ने उसका नाम बदलकर मुर्दा पार्किंग रख दिया था। जिस तरह कार पार्किंग में कार पार्क करने के लिए जगह के बदले पैसे देने पड़ते हैं, उसी तरह मुर्दा पार्किंग में भी मुर्दों को पार्क यानी दफनाने की जगह के लिए पैसे देने पड़ेंगे। सबसे पहले इस वसूली का विरोध एक पादरी करता है तो भांजा उसको लगभग जान से मारने ही वाला होता है, लेकिन ऐन मौके पर एंथोनी आ जाता है और उस पादरी को बचा लेता है। इस तरह एंथोनी पहली बार टकराता है भांजा से, जहां एंथोनी को भांजा की पावर्स के बारे में कुछ भी नहीं पता था, तो भांजा एंथोनी पर काफी ज्यादा भारी पड़ता है और जब तक एंथोनी उसकी पावर्स को समझ पाता तब तक सुबह हो चुकी होती है और एंथोनी को वापस अपनी कब्र में जाना पड़ता है। इस तरह एंथोनी और भांजा की पहली फाइट भांजा के नाम रहती है। इस फाइट के बाद भी भांजा के ऊपर कोई खास फर्क नहीं पड़ता और वो ऐसे लोगों की लिस्ट बनाता है जिनके रिश्तेदार मर चुके हैं और अब भांजा को उनसे मुर्दा पार्किंग का शुल्क वसूलना है। इस लिस्ट में जूली का भी नाम आता है, जो कि एंथोनी की वाइफ है, और जूली मुर्दा पार्किंग देने से मना कर देती है। तो भांजा जूली के पास जाता है और अपनी पावर से उसको अंधा कर देता है। वो जूली को और भी ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता था, तभी वहां पर एंथोनी आ जाता है और उसको पीटने लगता है। कुछ ही देर लड़ने के बाद एंथोनी को भांजा की पावर का सोर्स पता चल जाता है कि भांजा चांद की किरणों से अपनी पावर लेता है और वो प्रिंस की मदद से चांद को ढक देता है, जिससे भांजा पावरलेस हो जाता है और लड़ाई एक तरफ बनकर रह जाती है।
Anthony Bhanja को एक गड्ढे में दबा देता है और उसके ऊपर से लोहे का कबाड़ गिरा देता है। इस तरह Anthony वर्सेस Bhanja की फाइट का राउंड टू Anthony के नाम रहता है। लेकिन उस कबाड़ के बीच से Bhanja को चांद की रोशनी मिल जाती है, जिससे वो वहां से बाहर आकर Anthony का ताबूत मुर्दा पार्किंग से उठाकर फेंक देता है। इसके बाद Bhanja दिन में एक से बढ़कर एक घिनौने काम करता है, लेकिन रात को निकलता है Anthony. Anthony एक बार फिर से हारने लगता है, क्योंकि इस बार प्रिंस उसकी मदद के लिए मौजूद नहीं था, क्योंकि वो बेहोश हो चुका था। तभी Anthony की नजर पड़ जाती है मून स्टोन जड़ी अंगूठियों पर, जिसे पहनने के बाद एक बार फिर से Anthony Bhanja को पीटना स्टार्ट कर देता है, क्योंकि Anthony पर Bhanja की ग्रेविटी का कोई भी असर नहीं हो रहा था। इस बार Anthony Bhanja को जिंदा ही एक कब्र में दफन कर देता है, लेकिन Bhanja निहायत ही चालाक आदमी है, तो उसने Anthony से नजर बचाकर उस कब्र में से एक पाइप निकाल दिया था, जिससे कि चांद की रोशनी उस तक पहुंच सके और वो बच सके। अपीयरेंस इन कॉमिक बुक। वैसे तो Bhanja बहुत ज्यादा कॉमिक में नहीं दिखाई दिया है, लेकिन जितनी भी कॉमिक में दिखाया गया है उन सब में उसकी पावर का काफी अच्छा नमूना दिखाया गया है। Bhanja की पहली कॉमिक थी दो गज जमीन, जहां से उसने अपने आपराधिक करियर की शुरुआत की थी। दो गज जमीन का नेक्स्ट पार्ट मुर्दा पार्किंग में Anthony ने Bhanja को काफी बुरी तरीके से पीटकर उसको कब्र में दफन कर दिया था, लेकिन Bhanja वहां से बच निकला और पाकिस्तान मुर्दाबाद कॉमिक में अपनी देशभक्ति का पूरा सबूत देते हुए एक हीरो की तरह लड़ता हुआ दिखाई दिया। इसकी अगली कॉमिक मुझे चांद चाहिए में Bhanja ने एक नया धंधा स्टार्ट किया था, मुर्दों को जिंदा करके उनसे पैसे मंगवाना, लेकिन Anthony और Shakti ने उसको इस बार भी पीट दिया। इसके बाद Bhanja दिखाई दिया villain चाचा में, जहां उसने सुपर इंडियन को ग्रेविटी कंट्रोल करना सिखाया। इसमें Bhanja बिना एक्शन के दिखाई दिया। इसके बाद Bhanja एक से बढ़कर एक कॉमिक में दिखाया गया, जहां वो अपने भतीजे सुपर इंडियन के किडनैप होने की खबर सुनकर आया था। इसके बाद Bhanja पलड़ा कॉमिक में भी दिखाया गया। अब Bhanja सरनायक कॉमिक में भी दिखाया गया था, लेकिन Raj comic ने सरनायक सीरीज को शायद बीच में ही लटका दिया है। अब Bhanja हमें अगली बार कब दिखाई देगा इसके बारे में शायद ही किसी को पता होगा, लेकिन जब भी Bhanja आएगा अपने चंदा मामा की पोयम जरूर सुनाएगा। तो आपको Bhanja का ओरिजिन, उसकी powers कैसी लगी, कैसा लगा Bhanja villain के रूप में, क्या आप इसे और भी कॉमिक में देखना चाहेंगे? वैसे तो हमने पूरी कोशिश की है कि Bhanja के बारे में ज्यादा से ज्यादा डिटेल आपको दें, फिर भी अगर हमसे कोई डिटेल मिस हो गई हो तो आप हमें comment करके जरूर बताएं। अगर आप Raj comic के और भी ओरिजिन देखना चाहते हैं तो लेफ्ट वाली प्लेलिस्ट पर क्लिक करें, या अगर आपको जानना है कि नागराज और तौसी में से ज्यादा पावरफुल कौन है तो राइट वाली वीडियो पर क्लिक करें।